तो आज के वीडियो में मैं आप सभी से बात करने वाली हूँ कि कैसे आप अपने बालों को लंबा कर सकते हैं। किसी भी कारणवश आपको hair loss हुआ था जिसके चलते आपकी डेंसिटी हिट हो चुकी है, उसको रिवाइव कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल लंबे, घने, मोटे और अच्छे खासे हेल्दी हो जाएं, तो आज के वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आज तक मैंने जितने भी विकल्प hair growth के लिए शेयर किए हैं वो सभी कारगर हैं, लेकिन एक रेमेडी पर विश्वास करके अगर आप पहली बार मुझे यहाँ देख रहे हैं तो यहीं से स्टार्ट कीजिए। जैसा बताया जा रहा है एग्जैक्टली वैसे ही फॉलो कीजिए एंड I promise you कि आपके बालों में जो भी समस्या है, hair growth रुकी हुई है, डेंसिटी बढ़ाना चाहते हैं, आप उसको अचीव कर सकते हैं। ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए and then execute it for yourself. आइए जानते हैं what all needs to be done. तुम आए तो ये वाला गाना मैं आपको डिवोट कर रही हूँ आज स्वागत करने के लिए। मैं पूरा नहीं गा सकती क्योंकि मैं गाना गाती हूँ तो कॉपीराइट आ जाता है। परसों वाली वीडियो में मैंने सिर्फ चंदन सा बदन इतना सा गाया, उसमें कॉपीराइट आ गया। तो अगर आप मुझे गाते गुनगुनाते एंजॉय करते हुए देखना चाहते हैं तो मेरे इस वाले इंस्टा हैंडल को फॉलो कर लीजिए, यहाँ मैं खूब गाने गाती हूँ। और अगर आप मुझे रेमेडीज़ बोलते हुए सुनना चाहते हैं, कुछ सजेशंस देते हुए सुनना चाहते हैं, तो इस वाले इंस्टा हैंडल को फॉलो कीजिए क्योंकि मैं यहाँ बहुत सारी रेमेडीज शेयर करने वाली हूँ। सो गो एंड अपनी इंटरेस्ट के हिसाब से आप फॉलो कर सकते हैं और मैं पूरी कोशिश करती रहूँगी कि आपको एंटरटेन करती रहूँ। स्वागत है मेरे पूरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर। आज हम बात कर रहे हैं hair growth की। अगर आप अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं, घना करना चाहते हैं, चाहते हैं कि उनमें लाइफ वापस आ जाए, तो आज का जो तरीका है, पूरा प्रोसेस है, ये आपको फॉलो करना है। और फिर देखिए मैजिक ही मैजिक। सबसे पहले आपको एक टोनर अपने बालों के लिए प्रिपेयर करना है जो कि आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं जब आप कन्वीनियंट हैं। ये बिल्कुल ऑयली नहीं है, इसमें एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल होगा। अगर फिलहाल आपके पास चीज़ें नहीं हैं तो पहले बटोर लीजिए। सभी चीज़ों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर ऑनलाइन परचेज करते हैं तो कर सकते हैं अपने लिए और फिर शुरुआत कर सकते हैं। ध्यान से देखिए, समझिए और फिर देखिए क्या मैजिक होता है। टोनर को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले आपको एक पैन लेना है और इसमें आपको लेना है अप्रॉक्सीमेटली एक ग्लास पानी। पानी में अच्छे से उबाल आने दीजिए। जैसे ही पानी बॉईल करने लगे आप इसमें इंट्रोड्यूस करेंगे एक चम्मच रोजमेरी ड्राइड लीव्स। बहुत आसानी से नियर बाय ग्रोसरी में मिल जाती है, नहीं मिलेगी तो link is in the description. इसको आप अच्छे से बॉईल होने देंगे। पानी का कलर हल्का सा ब्राउनिश हो जाएगा और एक बहुत ही प्यारी सी खुशबू रोजमेरी की आने लगेगी। अच्छे से खौला लेने के बाद जब ये पानी अप्रॉक्सीमेटली तीन चौथाई रह जाए, यानी कि वन फोर्थ आपको इवेपोरेट कर देना है, अच्छे से कॉन्सेंट्रेटेड चाहिए हमें, इसको आप छान लेंगे और ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा इसमें आप two to three drops of rosemary essential oil डालेंगे।
हमने रोज़मेरी तो बॉईल किया है। देखिए हम यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में काम कर रहे हैं ताकि आपकी जो रूट्स हैं उनको वो मैसेज मिल सके कि कितने अच्छे से ग्रोथ करनी है। रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल के अंदर अगर आप पढ़ेंगे ना जाकर, बहुत सारे लोगों ने, प्लीज़ नीचे लिखकर बताइए फैमिली किस किस को फ़ायदा हुआ है। एक एप्लीकेशन में बताया है कि रोज़मेरी ने बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिए हैं, हेयर फॉल को रिस्ट्रिक्ट कर दिया है और न्यू ग्रोथ आने लगी है। मतलब एक दिन में ग्रोथ नहीं आई है ऑब्वियसली, लेकिन हाँ हेयर फॉल रिस्ट्रिक्ट हुआ है और ग्रोथ तो बहुत ही सुंदर आती है, इसमें तो कोई संदेह है ही नहीं। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। बिल्कुल ऑब्वियसली एसेंशियल ऑयल है, आ, नाम ऑयल है, लेकिन ये होता एकदम लिक्विड है, तो अच्छे से मिक्स हो जाता है। आप इसको स्प्रे बॉटल में स्टोर कर लेंगे या पंप बॉटल, जैसे आप कंफर्टेबल हैं, और आपको इसे अपने रूट्स को देना है एवरी सिंगल प्लेस। अगर आपको बॉल्ड पैचेस है तो वहाँ पर आप ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं, लेकिन लगाना तो आपको पूरे के पूरे स्कैल्प में ही है, ताकि वो जो पोषण है वो एक एक जड़ को मिले और वो बेहतर तरीके से ग्रो कर सके। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप ये टोनर पूरे स्कैल्प पर लगा रहे हैं। डन। इसके बाद स्टेप नंबर टू, देखिए टोनर तो आप जैसे कन्वीनियंट है, जब कन्वीनियंट है तब लगा लीजिए, लेकिन जिस दिन आप ऑयलिंग कर रहे हैं या हेड वॉश करने वाले हैं उस दिन का मैं आपको तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले आपने टोनर स्प्रे कर लिया पूरे के पूरे स्कैल्प पे। इसके बाद आपको एक ऑयलिंग अपने बालों के लिए करनी है। टोनर लगा के थोड़ी देर के लिए रहने दीजिए, just go around doing your work, और उसके बाद ऑयलिंग करनी है। इस ऑयल को प्रिपेयर करने के लिए आपको दो बड़े चम्मच बादाम का तेल लेना है। मैं आपको क्वांटिटी बता रही हूँ जो कि सिर्फ स्कैल्प पर इस्तेमाल होने वाली है, क्योंकि जो ग्रोथ फैक्टर है वो रूट्स पर ही काम करेगा। तो आपको लेना है दो चम्मच रोगन बादाम शीरीन का आमंड ऑयल। ऑब्वियसली आप सभी जानते हैं क्या है, ये खाद्य होता है, बहुत ताकतवर होता है, बहुत मल्टीपर्पज तरीके से यूज़ किया जा सकता है। इस वीडियो में मैंने आपको बताया क्या क्या तरीके हो सकते हैं इसको यूज़ करने के लिए, लेकिन यहाँ पर हम एप्लीकेशन कर रहे हैं टॉपिकल एप्लीकेशन, और इसमें आपको लेना है दो capsules of vitamin E oil. अब देखिए जितने भी इंग्रेडिएंट्स यहाँ यूज़ हो रहे हैं ना, मतलब इन पे मैं इंडिविजुअली वीडियो बना चुकी हूँ कि ये कितने ताकतवर हैं, और इस तरीके से अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो ये तो रामबाण का काम करते हैं, इससे ऊपर कुछ है ही नहीं। अगर आप मिनॉक्सिडिल यूज़ कर चुके हैं इफ एट ऑल कभी hair loss की वजह से, तो आप बोलेंगे कि ये उससे भी ज़्यादा पोटेंट है। अच्छे से दोनों चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। अगर हो सके तो डबल बॉयलर मेथड से हल्का गुनगुना कर लीजिए ताकि ये थोड़ा सा you know workable हो जाए, थोड़ा सा और लूज हो जाए और इजीली पेनिट्रेट कर पाए। अच्छे से मिक्स करके, अभी हमने टोनर लगाया था, फॉलिकल्स एकदम रेडी हैं कि जो भी आप चीज़ देंगे वो अंदर तक पेनिट्रेट कर पाएगा। तो गुनगुना ही ये तेल लेंगे और अपने रूट्स पर डिपॉजिट कर देंगे अच्छे से। कोई अगर आप मसाजिंग के लिए कंफर्टेबल नहीं है, बहुत सारे लोग बोलते हैं हम ऑयलिंग करते हैं तो हमारा हेयर फॉल होता है, मत मसाज कीजिए, हल्का हल्का बस you know deposit कर दीजिए एंड लेट इट बी.
इसके बाद आप अपने बालों को स्टीम करेंगे, जिसके लिए आपको हॉट टॉवल लेना है, गर्म पानी में तौलिए को डुबाना है, अच्छे से स्क्वीज़ करना है। प्लीज़ बी केयरफुल। गरम तौलिया लगता है कि काफ़ी आसान है यूज़ करना, लेकिन काफ़ी you know गरम होता है तो अंदाज़ा नहीं होता है कई बार, तो इसीलिए एक हेड्स अप कि केयरफुल। अच्छे से स्क्वीज़ करके अपने बालों को आप बांध देंगे अच्छे से। वो जो हीट है ना, वो इस बहुत ही खूबसूरत पोर्शन को आपके रूट्स को देगा, रूट्स को ओपन करेगा हल्का सा, इतना नहीं कि बाल निकल जाए, और इसको पेनिट्रेट होने में हेल्प करेगा। क्या हम हॉट टाल की जगह वो जो कैप्स आती हैं, हीटर कैप्स, वो यूज़ कर सकते हैं? कदापि नहीं, बिल्कुल नहीं। मुझे इतने सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि हम हीट कैप्स यूज़ करना चाहते हैं। क्यों यूज़ करना चाहते हैं भाई? अच्छा, मेरी फैमिली में तीन चार लोग हैं जिनका मैं नाम भी जानती हूँ, जिन्होंने ये लिखा है कि हीट कैप से उनका बहुत सिवियर हेयर फॉल हो गया है और इतना सिवियर हुआ है कि मतलब you know scalp दिखने लग गया है। फैमिली अगर आप कंफर्टेबल हैं तो प्लीज़ नीचे लिखकर बाकी लोगों को भी बताइए कि हाउ इट अफेक्टेड यू. बहुत सारे लोग शायद होंगे जो कंफर्टेबल भी हैं यूज़ करने के लिए, I am not saying that, लेकिन yes I am not positive about it. Hot towel से जितना मॉइस्चर मिल सकता है बालों को, जितना पेनिट्रेशन रूट दे सकती है, उतना ही मिलता है, उससे ज़्यादा की हमें आवश्यकता भी नहीं है। जब आप स्टीमिंग कर ले, आप बालों को, बालों से स्टाल को हटाएंगे और नॉर्मल टेम्परेचर पर आने देंगे। गरम जब आपकी रूट्स हैं तब नहीं धोते बालों को, कभी नहीं, थोड़ा रुक जाइए, बालों को नॉर्मल टेम्परेचर पर आने दीजिए। नॉर्मल जब वो हो जाए, जैसा कि आपका नॉर्मली रहते हैं बाल, उसके बाद आप जैसे शैम्पू करते हैं, जो शैम्पू करते हैं, वैसे तो अगर हेयर फॉल हो रहा है, hair growth देख रहे हैं, तो आपको हर्बल वेरिएंट्स लेने चाहिए। लेकिन अगर आप कंफ्यूज रहते हैं कि क्या होता है हर्बल वेरिएंट, कौन से वाला शैम्पू होता है हर्बल वेरिएंट, तो छोड़ दीजिए, जो यूज़ कर रहे हैं वही यूज़ करते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छे से हेड वॉश करके बस कंडीशनर से दूर रहना है, साफ और सुथरी बात। आप प्री कंडीशनर्स यूज़ कर लीजिए, जितने मैंने बहुत सारे यूज़ किए, दिखाए हैं चैनल पर, लेकिन केमिकल बेस्ड कंडीशनर को त्याग दीजिए अगर ग्रोथ देख रहे हैं, बिल्कुल छोड़ दीजिए। तो अच्छे से शैम्पू करके and then enjoy your hair उस दिन के लिए तो एटलीस्ट, लेकिन बालों को बांध कर रखिए। जितना बालों को बांध कर रखेंगे, जो प्लीट्स बनाते हैं ना, वो एक्सरसाइज होती है बालों की, तो बालों को भी एक्सरसाइज कराइए और अच्छे से रहने दीजिए। विद इन थ्री मंथ्स, अब ये प्रोसेस आप हर दिन तो करेंगे नहीं, जिस दिन हेड वॉश करना है उस दिन ये तीन स्टेप आप करेंगे और आप देखेंगे कि तीन महीने के अंतर्गत ही आपके बालों में ग्रोथ हो रही है, आपके बाल सुंदर दिख रहे हैं, हेल्दी दिख रहे हैं, न्यू ग्रोथ आ रही है। किसी भी प्रकार से आप अपने बालों को टेंशन नहीं देंगे। टाइट पोनी टेल्स बांधना, बहुत टाइट हेयर स्टाइल्स बना बांधना, गलत एक्सेसरीज का इस्तेमाल करना, ये सारी चीज़ें आपको त्यागनी पड़ेंगी। और मैं आपको टेन्योर दे रही हूँ कि तीन महीने में जैसे बाल आप इमेजिन करते हैं ना अपने, बस वही आप अचीव कर लेंगे। Now I am answering few questions around this remedy, पूरा प्रोसेस। क्या बच्चे यूज़ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अभी से इस्तेमाल कीजिए और आप देखेंगे कि बड़े होने तक उनके बाल बहुत ज़्यादा हेल्दी हो चुके हैं। क्या कोई साइड इफ़ेक्ट्स हैं? मैं कोई साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं बता सकती। ये बहुत ही पावरफुल रेमेडी है। अगर आप किसी इंडिविजुअल चीज़ से एलर्जिक हैं या आपको सूट नहीं करता है तो आप उसको हटा सकते हैं, उसकी जगह कोई और वेरिएंट ले सकते हैं। ये पॉसिबल है फॉर श्योर। क्या इसको हम एवरी डे करें? देखिए, मुझे पता है बहुत सारे लोग एंथुसियास्ट होते हैं और काफ़ी डेस्परेट होते हैं कि हमें hair growth चाहिए तो हम रोज़ करने के लिए रेडी हैं। कभी रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे, never. You have to be patient. हफ्ते में अगर आप तीन बार सर धोते हैं तो आप ये प्रोसेस तीन बार कर लीजिए, लेकिन अगर आप हफ्ते में दो ही बार सर धोते हैं तो दो बार कीजिए। टोनर का इस्तेमाल आप जैसे कन्वीनियंट है, जैसे मैं तो इसको कभी मान लीजिए कि बालों को हल्का सा फ्रेशन अप करना है, बाल नहीं धोए हैं, तो ये टोनर अपने बालों में लगा लिया and you are good to go. थोड़ी देर में वो सूखता है टोनर, अच्छी चीज़ें अंदर चली गई, आपकी स्किन पे पेनिट्रेट हो गई और बाकी इवेपोरेट हो गया, बाल फ्रेशन अप हो जाते हैं। तो जैसे आप कंफर्टेबल हैं वो आप कर। क्या हमें एक महीने में ग्रोथ दिख सकती है? देखिए, मैंने तीन महीने एकदम मैक्सिमम टेन्योर बताया है। I am pretty sure कि सभी लोगों को विद इन अ मंथ दिख जाएगा कि भाई हाँ, ये हेल्प कर रहा है। ये नेचुरल रेमेडीज हैं। I would not से कि सब लोग खुश हो जाएंगे, बिल्कुल नहीं। क्या पता आपकी डेफिशिएंसी आपके शरीर के अंदर है, तो बाहर के एप्लीकेशंस आपको वैसे भी हेल्प नहीं करने वाली हैं, लेकिन ये आपके बालों को कोई नुकसान तो कदापि नहीं देगी। और बहुत you know external applications are like direct आपकी स्किन की, आप अपनी परेशानी को एड्रेस कर रहे हैं तो बेटर ऑफ रिजल्ट्स मिलेंगे। किस हद तक मिलेंगे, कितने मिलेंगे, ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है। तो बिल्कुल पेशेंटली, बिल्कुल कहते हैं ना कि फल की चिंता मत कीजिए, बस काम पर ध्यान दीजिए और आप देखेंगे विद इन अ मंथ आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। तीन महीने तो मैंने मैक्सिमम टेन्योर बोला है, जिसके बाद बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा ढीठ है। लेकिन अगर आपके नॉर्मल hair loss हुआ है या समथिंग दैट्स क्योरेबल, तो आप एक महीने के अंदर ही रिजल्ट्स पा जाएंगे और बहुत खुश हो जाएंगे। यही ध्येय है preity prerna चैनल का कि छोटी-छोटी चीज़ों से आपको बहुत सारी खुशियाँ मिलती रहें। मेरा परिवार इतना पावरफुल है ना कि वो इन छोटी-छोटी चीज़ों को करके जो छोटी-छोटी खुशियाँ मिलती हैं उन्हीं से बहुत बड़ा, बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं। Thank you so very much Preity Prerna पर विश्वास करने के लिए और इस परिवार को, इस कम्युनिटी को इतना खूबसूरत बनाने के लिए। I'll see you all in the next one with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए एंड नो फॉर श्योर, क्या बताओ ज़रा।